का पावन पर्व है आज गुरु नानक देव जी का भी पवित्र प्रकाश पर्व है मैं विश्व भर में सभी लोगों को और सभी देश्वास्यों को इस पावन पर्व पर हारदिक बधाई देता हूं ये भी बहुत सुखद है कि डेड़ साल के अंतराल के बाद करतार पूर साहिब कोरिडूर अब फिर से खुल गया है साथियों गुरु नानक जी ने कहा है वीच दुनिया सेवी कमाईए तदरगी ही बेशन पाईए यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांसियों का जीवन आसान बनाने में जुटी है नजाने कितनी पेडिया जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है साथियों अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है मैसूस किया है इसलिए जब देश ने मुझे 2014 में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने कृशी विकास किसान कल्यान को सरवोच्च प्राथिकता दी साथ क्यों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से अस्वी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों के संख्या दस करोड से भी ज़्यादा है उनकी पूरी जिन्दिकी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चोटरफा काम किया सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीच के साथ ही किसानों को निमकोटेड यूरिया, स्वाइल हेल कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा हमने 22 करोड स्वाइल हेल कार्ड किसानों को दिए और इस वईज्यानिक अभियान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बढ़ा साथियों, हमने फसल बिमा योजना के ओ अधिक प्रभावी बनाया उसके दाइरे में जादा किसानों को लाए आपदा के समय जादा से जादा किसानों को आसानी से मुवावजा मिल सके इसके लिए भी पुराने नियम बढ़ ले इस वज़ए से बीते चार साल में एक लाख करोड रुपे से अधिक का मुवावजा हमारे किसान भाई बहनों को मिला है हम छोटे किसानों और खेत में काम करने वाले स्रमी को तक बीमा और पैंशन की सुविधाओं को भी ले आए छोटे किसानों की जरुतों को पूरा करने के लिए सीधे उनके बैंक खातों में एक लाख बासट हजार करोड रुपे ट्रांसफर किये सीधे उनके खाते में साथियों किसानों को उनकी महनत के बदले उपच की सही कीमत मिले इसके लिए भी अनेक कदम उठाये गए देश ने अपने रूरल मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया हमने MSP तो बढ़ाई ये साथ ही साथ रिकॉर्ड सरकारी खरीद केंद्र भी बनाए हमारी सरकार द्वारा की गई उपच की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं देश की एक हजार से जादा मंडियों को इनाम योजना से जोड़ कर हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेजने का एक प्रेटफॉर्म दिया और इसके साथ ही देश भर की कृशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोड़ों रुपिय खर्च किये साथियों आज केंद्र सरकार का कृशी बजेट पहले के मुकाबले पाज गुना बढ़ गया है हर वर्ष सवा लाग करोड़ रुपे से अधिक कृशी पर खर्च किये जा रहे हैं एक लाग करोड़ रुपिय के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेट के नद्दीक भंडारण इसकी ववस्ता कृशी उपकरण जैसी अनेक सुविधाओं का विस्तार ये सारी बाते तेजी से हो रही है छोटे किसानों की ताकद बढ़ाने के लिए दस हजार एप्पियो किसान उपादक संगठन बनाने का अभियान भी जा रही है इस पर भी करीब साथ हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे है माइक्रो इरिगेशन फंड के आवटन को भी दो दुना करके दस हजार करोड रुपिये कर दिया गया है हमने क्रॉप लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष सोला लाग करोड रुपिये हो जाएगा अब पशुपालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार्ड का लाब मिलना शुरू हो गया है यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिती सुद्रे उनकी सामाजिक स्थिती मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बरसों से ये मां देश के किसान देश के करशी विशेशग्यों देश के करशी अर्थसास्त्री देश के किसान संगठन लगाकार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मंथन भी किया था इस बार भी समसंद में चर्चा हुई मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने अनेक किसान संगठोनों ने इसका स्वागत किया समर्थन किया मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ दन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित्में देश के हित्में गाउं गरीब के उज्वल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्णा समर्पन भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्णा रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझान नहीं पाए भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वूर्ण था क्रिशी अर्थसास्त्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिसल किसानों ने भी उन्हें कुरुशी कानूनों के महत्व को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहे अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बाचित भी लगातार होती रही हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरां ये विशे माननी ये सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथियो मैं आज देश वास्यों से एक्षमा मागते हुए है सच्चे मन से और पवित्र रिदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसाथ सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदुलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुआत करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी खेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेत्यों को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बना ले के लिए एसे सभी विश्यों पर बविश्य को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्षी वज्यानिक होंगे कृष्षी अर्थसात्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सींजी की भावना में अपनी बात समात्त करूंगा देही शिवावर मोहे है सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर्द दिजिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार